नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। मैं सोनू सरोज पुनः एक बहुत ही सावधानी भरी सूचना के साथ उपस्थित हूँ आप सभी के लिए कि आप सभी को आगाह करने के लिए उपस्थित हूँ। तो हमारे जितने भी साथी हैं फटाफट हमसे जुड़ जाएंगे और जो आपको सूचना है ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट में आपको सारी चीज़ें हम समझा दें, क्योंकि इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से इसके पहले हमने चीज़ों को बताया था। तो अभी फिर से जो है उस पर तमाम चर्चा और परिचर्चा के बाद डिसाइड किया गया है अभी करना क्या है हमें, ठीक है। तो इसलिए जितने भी साथी हैं वो फटाफट जुड़ें और इसके बाद उनको जो सूचना है वो हम आपको बता दें। तो लगभग लोग जुड़ गए हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ तो मैं आप सभी को बता दूं कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से अभी हमने दो दिन कल ही तो बताया था, माफ़ करना, कल ही आप सभी को हमने बताया था कि जो इलाहाबाद के याची हैं जिनका केस डिसमिस हुआ है वो जा कर के जुड़ जाएं, याची बन जाए। हमने डिटेल्स वगैरह भी आपको सबमिट करके दे रखा था। तो अभी आप सभी को मैं कहूँगा थोड़ा सा होल्ड करें इस चीज़ को, क्योंकि इसके पहले इस विषय में जानकारी तो थी, लेकिन अभी थोड़ा सा एक चीज़ों का संशय बना हुआ है कि आदेश आने दे आप, ठीक है। मेरे कहने का मतलब यह है आप ऑर्डर अपलोड हो जाने दीजिए, ऑर्डर आने की आज प्रबल संभावना है, ठीक है। अगर आज नहीं आता तो कल आ, मतलब या आगामी दो या तीन दिन में आपको ऑर्डर देखने को मिलेगा और ज़्यादा संभावना है कि आज ही आपको आदेश हो सकता है देखने को मिले, क्योंकि अगर अपलोड हो गया तो आज ही आदेश आपका आ जाएगा। तो आदेश आने के बाद उसका विश्लेषण करने के बाद इसके बाद फिर आप चाहे जहां चाहे जिस बेसिस पे जिसके साथ जुड़ना चाहते हैं आप याची बन सकते हैं। अभी लेकिन थोड़ा सा होल्ड करें इस चीज़ को, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में सिचुएशन बड़ी ख़राब हो चुकी है, क्योंकि बहुत सारी टीमें जो है आपको जोड़ने की कोशिश कर रही हैं। लेकिन आदेश आने दीजिए, माननीय अधिवक्ताओं से आदेश को विश्लेषित करने दीजिए, उसको देखने दीजिए कि आदेश में है क्या, किस बेसिस में मामले को डिसमिस किया गया है, क्या चांसेस बन रहे हैं अभी डबल बेंच में आ, आ, उसको जो है चैलेंज करने का, और किस बेस पे हम लड़ेंगे, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाने दीजिए। इसके बाद आप स्वेच्छा से जिस भी टीम के साथ याची बनना चाहते हैं बेशक आप बन जाएं, लेकिन जो साथी अभी जुड़ चुके हैं, जो बन चुके हैं, उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, आप जहां जुड़े हो आप वहां जुड़े रहे हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अभी नए जितने भी साथी अभी वो अपने आप को होल्ड रखें, इसलिए क्योंकि आपको आगाह करना हमारा कार्य है, क्योंकि कल का आ, कोई दिक्कत हो जाती है, कोई समस्या होती है तो आप हमसे रिस्पॉन्सिबिलिटी हम मोल लेंगे, आप हमसे जवाब मांगेंगे। इसलिए हम आपको पहले से कहते हैं जो लोग जुड़ गए हैं वो घबराए नहीं, आ, कल से आज में जो भी जुड़े हैं चाहे जिस भी टीम से, ठीक है, उन्हें किसी प्रकार की कोई घबराने की जरूरत नहीं है, वो जुड़े रहे वहाँ। लेकिन नए साथी जो अभी तक नहीं जुड़े हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा वेट कर लें, आज तक का या फिर कल में आपको ऑर्डर देखने को जैसे ही मिलता है, ऑर्डर का विश्लेषण हो जाने दीजिए, माननीय अधिवक्ताओं से उसको देख लेने दीजिए बारीकियों से, उस पर क्या चीज़ें बन रही हैं, इसके बाद डिसाइड करके फिर उसको किस प्रकार से चैलेंज किया जाएगा, किस प्रकार से चीज़ें होंगी, वो चीज़ें देखने को मिलेंगी। क्योंकि इलाहाबाद का ऑर्डर डिसमिस होने के बाद बहुत सारी जो है उसको रिएक्शंस जो है देखने को मिलेंगे और भी जगहों में। जैसे मैं बात करूँ लखनऊ में, लखनऊ में भी उसका कुछ ना कुछ असर देखने को मिल सकता है। इसलिए ऑर्डर को आने दीजिए, ऑर्डर को विश्लेषित करने दीजिए, उसमें क्या-क्या पॉइंट हैं, कहाँ से क्या चीज़ें छूटी हैं, मैम ने किस बेस पे इसको जो है ग्राउंड रिपोर्ट या क्या करके जो इसको डिसमिस किया है, वो सारी चीज़ें विश्लेषित कर लेंगे अधिवक्ता महोदय, और इसके बाद फिर डिसीजन लिया जाएगा करना क्या है। ठीक है, तो हमने आपको जो इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से याची बनने का सलाह दिया था, तो लेकिन कुछ विशेष समस्याएं जो आपको हम बता रहे हैं, जब तक ऑर्डर नहीं आ जाता तब तक जो है आप होल्ड करें। ऑर्डर आने के बाद फिर इसके बाद तत्काल आपको आ, सूचित कर दिया जाएगा कि अब आप कहीं भी जुड़ सकते हैं। हाँ, अभी जो साथी जुड़ चुके हैं वो बिल्कुल घबराए नहीं, वो प्रदेश के किसी भी टीम से जुड़े हैं, उनको घबराने की जरूरत नहीं है, वो उनसे संपर्क में रहे। बाकी जो नए याची हैं अपने आप को अभी होल्ड करें, ऑर्डर आ जाने दीजिए, विश्लेषित हो जाने दीजिए, इसके बाद आप जुड़ने का कार्य करिए, क्योंकि ऑर्डर क्या आएगा ये किसी को नहीं पता है और आप किस बेसिस पे याची बन रहे हैं ये बड़ा सवाल है। ठीक है, किस पॉइंट को चैलेंज करके याची बनाया जा रहा है ये ज़्यादा जानना जरूरी है। इसलिए अपने आप को थोड़ा सा होल्ड करें, जैसी जानकारी आ जाती है पूरे ऑर्डर को विश्लेषित करके आपके बीच में सारी चीज़ें जो है साझा की जाएगी। इसके बाद आप फिर स्वेच्छा से कहीं भी याची बन सकते हैं, किसी भी टीम के द्वारा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मिलेंगे फिर से किसी विशेष सूचनाओं के साथ, तब तक के लिए प्रदेश के सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।